हेलो माय लवली फैमिली, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ शेयर करने वाली हूँ। ये है the Derma Co का ceramide plus H A intense daily face moisturiser. आज मैं आपके साथ इसका होनेस्टली review शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और गौर कीजिएगा। तो फर्स्टली मैं आपको बताऊं कि ये जो the Derma Co के प्रोडक्ट है ना, वो आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस से परचेज़ करने चाहिए, क्योंकि इनके जो प्रोडक्ट है वो बिल्कुल भी ऑर्गेनिक नहीं है। इसके अंदर 85% केमिकल्स डाले जाते हैं जो कि हमारी स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए बने होते हैं। लेकिन डॉक्टर हमेशा हमारी स्किन की प्रॉब्लम्स को देखने के बाद वो आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट सजेस्ट करता है। लाइक इसका moisturizer ये है, इसके चार पांच moisturizer हैं the Derma Co के। अब डॉक्टर आपको सारे तो सजेस्ट नहीं कर देगा ना, वो आपकी स्किन की प्रॉब्लम को देखेगा उसके बाद सजेस्ट करेगा। तो आप ऐसे ही मेरी या किसी और की वीडियोस देखकर डायरेक्टली इसे परचेज़ ना करें, आपको डॉक्टर के पास जाना है। अगर आपकी स्किन पर ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप उनसे एडवाइस करा लीजिए, अदरवाइज़ ऐसे प्रोडक्ट को मत परचेज़ कीजिएगा। अब बात करते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है ये 25 ग्राम का मैंने जस्ट एक ट्रायल के लिए लिया है और मैंने तो इसे स्मिटन से ओनली वन ट्रायल पॉइंट्स में परचेज़ किया है। अगर मेरे को इसका यूजेज अच्छा नहीं भी लग रहा होगा तो मैं इसे फेंक दूंगी, मेरा कोई लॉस नहीं होने वाला। लेकिन अगर आप इसे परचेज़ करेंगे तो आपका लॉस हो जाएगा। अब बात करते हैं, यहाँ पर मेंशन है कि ये ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है, तो क्या सच में ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है? इसका रिजल्ट मैं आपको बताऊंगी बाद में। तो सबसे पहले मैं आपको इसके पैकेजिंग दिखा देती हूँ। कुछ इस तरह की नॉर्मल पैकेजिंग में ये आता है, कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है। यहाँ पर है डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड अप्रूव्ड है, फ्रेगनेंस फ्री प्रोडक्ट है और ये डे एंड नाइट में यूज़ होता है और सेवेंटी टू आवर्स तक आपकी स्किन को डीपली हाइड्रेट एंड मॉइस्चराइज करता है। तो यहाँ पर एक चीज़ गौर करने की है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि डे एंड नाइट में आप इसे यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ पीछे भी लिखा हुआ है कि सेवेंटी टू आवर्स तक ये आपकी स्किन को डीपली हाइड्रेट करता है। तो आप एक बात बताओ, जब ये सेवेंटी टू आवर्स तक डीपली हाइड्रेट करता है तो हमें नाइट में दोबारा लगाने की क्या ज़रूरत है? अगर हम फेस वॉश करते हैं तभी लगाने की ज़रूरत है, अदरवाइज तो लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा ऐसे डाउट आ जाता है। अगर बात की जाए Derma Co के प्रोडक्ट जो होते हैं वो पैराबेन फ्री होते हैं। यस, पैराबेन फ्री होते हैं क्योंकि एक मेडिकेटेड मेडिसिन टाइप आते हैं, तो ये पैराबेन फ्री होते हैं, सल्फेट फ्री होते हैं, डाई फ्री होते हैं, मिनरल ऑयल फ्री होते हैं एंड डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड अप्रूव होते हैं। पर वीगन का साइन तो दिया गया, लेकिन यहाँ पर कुछ इतना ज़्यादा मेंशन नहीं है। सेकंड बात की गई है कि अगर आप इसको अपने आइज़ के अराउंड में लगाते हैं, आपकी आइज़ में कहीं ना कहीं इचिंग हो सकती है अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है या फिर आपको कोई और प्रॉब्लम है, कोई इश्यूज चल रहे हैं आपकी बॉडी के अंदर। और बात की जाए तो ये छोटी जो पैकिंग है ये आपको वन थर्टी की मिल जाएगी, पच्चीस ग्राम की। अगर बड़ी पैकिंग खरीदते हैं पचास ग्राम की तो आपको मिलेगी वो ढाई सौ या तीन सौ रुपये की एंड दो साल की शेल्फ लाइफ मिलेगी। तो जब भी आप Derma Co के प्रोडक्ट अगर परचेज़ कर रहे हैं, आपकी स्किन ठीक ठाक है, आपको जस्ट ट्राई करना है, तो आप छोटे वाली पैकिंग खरीदिए। उसके बाद आप बड़े वाला अगर सूट कर रहा है तो बड़े वाला खरीदो, नहीं तो मत खरीदो, नहीं तो आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे।
अब बात करते हैं कि इसके जितने इंग्रेडिएंट हैं यहाँ मेंशन है सेरामाइड प्लस hyrolnicacid. तो सेरामाइड के जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो वन परसेंट ही होते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट इसके जो होते हैं बेनिफिट्स ही होते हैं हमारी स्किन पर। ये हमारी स्किन को स्मूथ एंड सपल बनाता है, साथ ही साथ हमारी स्किन को इवन टोन करता है और हमारी स्किन को डीपली हाइड्रेट करता है। hyrolnicacid हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, पिगमेंटेशन को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। तो ये दोनों ही इंग्रेडिएंट काफ़ी अच्छे हैं। बट इसके साथ ये जो इसके बैक साइड में इतनी लंबी इंग्रेडिएंट की लिस्ट दी गई है वो किस लिए दी गई है, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई रोल तो निभाते हैं इस face moisturizer को बनाने के लिए। एंड इसके अंदर बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं जो हर किसी की स्किन पर सूट नहीं करते। तो प्लीज़ एक बार डॉक्टर की एडवाइस ले लीजिएगा या फिर चेक कर लीजिएगा कि आपकी स्किन पर कौन सा इंग्रेडिएंट सूट नहीं करता है, क्योंकि इसको यूज़ करने के बाद हो सकता है आपकी स्किन पर थोड़ी सी इचिंग हो जाए, हो सकता है आपकी स्किन पर थोड़ी आपको लगे कि पिंपल्स हो रहे हैं, छोटे छोटे पिंपल्स हो सकते हैं। सभी की स्किन पर नहीं होंगे लेकिन कुछ लोगों की स्किन पर हो सकते हैं। तो मैंने इसे यूज़ किया है कुछ तीन दिन, और जैसा कि हमेशा है कि ये ड्राई स्किन वालों के लिए, लेकिन मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है तो मेरी स्किन पर ऑयली वाला भी एंड ड्राई वाला दोनों चल जाते हैं। मैंने इसे यूज़ किया, यूज़ करने के बाद जो इसका टेक्सचर की बात करें तो इसका जो टेक्सचर है वो क्रीम बेस्ड टेक्सचर है, थिक है, थोड़ा लाइट वेट नहीं बोल सकते, और लेकिन ये जल्दी से स्प्रेड हो जाता है स्किन के अंदर और ऑब्जर्व भी हो जाता है। एंड सेकेंड अगर बात करें कि यहाँ पर मेंशन है ये फ्रेगनेंस फ्री है, तो फ्रेगनेंस फ्री भी ये वाला प्रोडक्ट नहीं है। अभी तक मैंने जितने प्रोडक्ट यूज़ किए थे derma co के वो फ्रेगनेंस फ्री थे। इसमें माइल्ड सी फ्रेगनेंस आती है बट इरिटेशन वाली नहीं है। लेकिन अब बात करते हैं कि इसको यूज़ करने के बाद मुझे कैसा लगा। तो जैसे कि यहाँ मेंशन है ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है, तो जैसे ही मैंने इसे यूज़ किया, यूज़ करने के बाद मेरी स्किन जो है ना वो थोड़ी देर बाद बहुत ज़्यादा यहाँ से ड्राई हो गई, ऐसे साइडों से ड्राई हो जाती है। बट एक बार बताऊँ, मैं इसको यूज़ करने के बाद स्किन पे ना थोड़ा सा ग्लो आ जाता है, थोड़ा सा ग्लो आ जाता है। मेरी स्किन की बात करिए थोड़ा सा ग्लो आ जाता है, लेकिन after some time within one hour skin थोड़ी और ज़्यादा ड्राई हो रही है। जो मेरा ड्राई एरिया होता है वो और ज़्यादा ड्राई हो रहा है। जो मेरा ये वाला एरिया है समर्स में ऑयली होता है, ये वाला ऑयली ही है। मतलब मुझे इतने ज़्यादा इसके रिजल्ट्स, इतने ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट अच्छे नहीं लगे, बस नॉर्मल ओके ओके है। एंड एक और चीज़ मैं आपको बताऊं कि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स डले हैं ना उसकी वजह से मुझे इसको लगाने के थोड़ी देर बाद जैसे होता है ना यहाँ पर ऐसे ऐसे इचिक सी हो रही थी, ऐसे थोड़ा सा ऐसे लग रहा था, और ये वाला एरिया ऐसे होता है ना चरमराहट सी कुछ इस टाइप की हुई, लेकिन थोड़ी देर बाद ठीक हो गई। लेकिन हुई, मैंने ऐसा नहीं है कि मैं कह रही हूँ कि बहुत देर तक हुई, लेकिन हुई थोड़ी देर तक मुझे फील हुआ कि मैंने इसको लगाया उसके बाद हो रही है, पहले तो नहीं हो रही थी। थोड़ी देर तक हुई, लाइक कुछ एक से डेढ़ मिनट हुई ऐसे इचिक चरमराहट, फिर मैं ऐसे हाथों से बार बार ऐसे क्लीन हो जाता है, उसके बाद वो ठीक हो गई। अब I don't know कि वो किस रीज़न से हुई, क्योंकि डॉक्टर तो मैं भी नहीं हूँ, और लेकिन मुझे इतना पता है कि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो शायद मेरी स्किन पर भी सूट नहीं करते। लेकिन सच है अभी तक कोई पिंपल वगैरह ऐसा नहीं निकला है। और साथ ही साथ अगर बात करूँ तो हाईली रिकमेंडेड नहीं है, बिल्कुल भी हाईली रिकमेंड नहीं है। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने रिस्क पे यूज़ कर सकते हैं और सभी ऑल स्किन टाइप भी बिल्कुल नहीं है। ड्राई स्किन की बात करूँ तो ड्राई स्किन वालों के लिए भी मुझे सूटेबल नहीं लगता, ऑयली स्किन वालों के लिए भी मुझे सूटेबल नहीं लगता, तो मुझे नहीं पता ये कौन सी स्किन वालों के लिए बेस्ट है। तो ये था मेरा honest review और मैं खुद इसके लिए कंफ्यूज हूँ कि मैं आपको सजेस्ट करूँ या नहीं करूँ, लेकिन शायद आप मेरी बातों से जान गए होंगे कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो ये तो मेरा honest review. I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you for watching, bye bye, take.